चार मई को आरबीआई ने रेपो रेट में जीरो दशमलव चार जीरो फीसद यानी 40 बेसिस पॉइंट और सीआरआर में 50 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी कर दी। आरबीआई गवर्नर के स्टेटमेंट पर नजर डालें तो उन्होंने इस फैसले का ठीकरा रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से लगातार बढ़ रही महंगाई पर फोड़ा है। शक्तिकांत दास आरबीआई गवर्नर जो हैं, उन्होंने ये कहा कि रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से इडेबल ऑयल और चीज़ों की कीमतें बढ़ रही हैं, crude oil की कीमतें बढ़ रही हैं, फर्टिलाइज़र की कीमतें बढ़ रही हैं और ये लंबे समय तक बढ़ती रहेंगी, इसलिए रेपो रेट में बढ़ोतरी की जा रही है। सर, समझना ये ज़रूरी है क्योंकि अब डॉक्यूमेंट आ गए हैं, हम स्टेटमेंट पढ़ रहे हैं, समझना ये ज़रूरी है या ये हम समझना चाहेंगे कि महंगाई में नया क्या है। महंगाई तो पिछले साल से बढ़ रही थी, कच्चे तेल की महंगाई पिछले साल दिसंबर जनवरी से बढ़नी शुरू हो गई थी, मेटल्स की महंगाई तो युद्ध के साथ साथ हर मेटल अपने ऑल टाइम हाई पे था, तो अचानक फिर ये जब अगली महीने फिर पॉलिसी थी या इससे 20 दिन पहले भी पॉलिसी थी तब बढ़ाई जा सकती थी, अचानक ऐसा क्या दिख गया गवर्नर को जो हम जानना चाहेंगे जिसकी वजह से अचानक रेपो रेट बढ़ा दी गई?
यही सवाल महत्वपूर्ण है आज के लिए हमें समझना, क्योंकि रिजर्व बैंक गवर्नर बहुत सारे लोग बाजार में और बहुत सारे लोग इस बात पे आ, को लेकर उलझे हुए हैं कि रिजर्व बैंक गवर्नर को नया महंगाई में ऐसा क्या मिल गया। जिन दोनों कमोडिटीज़ और एनर्जी के inflation की बात आपने की, वो जनवरी फरवरी मार्च में ही उस लेवल पर पहुंच चुकी थी और फिर भी रिजर्व बैंक गवर्नर ने अपनी अपनी पिछली पॉलिसी में ये केवल अलार्म किया था, वार्न किया था और कहा था कि उस पर नज़र रख रहे हैं। और वो जो महंगाई जिसने रिजर्व बैंक गवर्नर को सबसे ज़्यादा डराया वो है फूड inflation, वो हमारी थाली की महंगाई है। और उसे करीब से जो हम देखें, उसके जो आंकड़े हैं और जो आंकड़े रिजर्व बैंक के पास या बाकी लोगों के पास पहुंचे हैं, उसने रिजर्व बैंक गवर्नर को इस बात के लिए प्रेरित किया या, या रिजर्व बैंक एक तरह से डर गया, घबराया इसको देखकर। भारत के सीपीआई में फूड बास्केट का वेटेज करीब करीब छियालीस परसेंट के आसपास है, 45.86 परसेंट के आसपास है। अब आप इस भारत की थाली में देखिए, एडिबल ऑयल करीब करीब उन्नीस फीसदी महंगा है, वेजिटेबल्स की सब्जियों की महंगाई जो मौसमी कारण से आई है वो करीब करीब बारह फीसदी महंगी है, मीट और फिश करीब नौ दस फीसदी महंगे हैं, स्पाइसेस करीब नौ फीसदी महंगे हैं। ये महत्वपूर्ण है। इसके आगे देखिए जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है वो वीट है। वीट की महंगाई करीब आठ फीसदी के आसपास है। या सब अगर इस पूरी थाली को आप ध्यान से देखें तो ये वो थाली थी वो जो शायद रिजर्व बैंक गवर्नर को दिखाई दी और ये फूड inflation थी जिसने आरबीआई को तुरंत ब्याज दरें बढ़ाने, inflation को लेकर एकदम खतरे का सायरन बजा देने और एक तरह से, से फायर फाइटिंग करने के लिए प्रेरित किया, क्योंकि शायद यहां से आने वाले समय में, अगले महीने में, और जो इस तरीके की परिस्थितियां हमको गेहूं की कीमत को लेकर दिखाई दे रही, चावल की कीमत को लेकर दिखाई दे रही है, मौसमी असर के कारण फल सब्जियों की सप्लाई को लेकर दिखाई दे रही, उस हिसाब से आशंका यह है कि अप्रैल मई के महीनों में भारत की उपभोक्ता महंगाई बहुत तेजी से, बहुत तेजी से आगे बढ़ सकती है।
दिखाई दी।
और ये वो डर था, ये वो बेचैनी थी जिसने रिजर्व बैंक गवर्नर को अचानक आनन फानन में, में एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाकर, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की इमरजेंसी मीटिंग बुलाकर ब्याज दरें बढ़ाने पर बाध्य किया। लेकिन यहाँ सवाल यह है कि क्या इस पूरी गतिविधियों से यह महंगाई कम हो जाएगी, खाद्य उत्पादों की महंगाई में कोई कमी आएगी, कहना मुश्किल है। लेकिन जैसा हमने कल के कार्यक्रम में कहा था कि जब रिजर्व बैंक गवर्नर ने झंडा उठाकर एक कहा कि महंगाई है, तो अब शायद सरकार को भी समझ में आएगा कि महंगाई है, और फिर उसके बाद सप्लाई साइड के जो चैलेंजेस हैं, आपूर्ति बेहतर करने के जो चैलेंजेस हैं, उनसे सरकार आंख मिलाना शुरू करेगी और कुछ ऐसे कदम लेगी जिससे कि कम से कम आपूर्ति के सहारे महंगाई को थोड़े हद तक थामा जा सके।
बिल्कुल, कल तक ये जाना कि कीमतें बढ़ी हैं, रेपो रेट बढ़ी, आज ये जाना कि अचानक क्यों बढ़ी हैं। अमेरिकी सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व की तरफ से ब्याज दरें बढ़ाए जाने और कच्चे तेल की कीमतों में आए उछाल की वजह से भारतीय करेंसी रुपया एक बार फिर दबाव में आ गया है। शुक्रवार को डॉलर के मुकाबले रुपया अड़तीस पैसे तक लुढ़क गया और एक डॉलर की कीमत छिहत्तर रुपये तिहत्तर पैसे तक पहुंच गई। ऐसा माना जा रहा है कि रिजर्व बैंक की तरफ से ब्याज दरें बढ़ाए जाने के बाद रुपए को सहारा मिलेगा। ऐसा हुआ भी, हमें तत्कालिक तौर पर देखा कि जब रेपो रेट बढ़ी तो रुपया कुछ स्ट्रांग हुआ, लेकिन अगले ही दो दिनों में रुपए में तेज गिरावट देखने को मिली। सर, क्या वजह है इस गिरावट की? रुपया इतना तेजी से क्यों कमजोर हो रहा है?
एक और वजह शुभम, आरबीआई की तरफ से ब्याज दरें बढ़ाने की जो बाजार से मिल रही है, हालांकि आरबीआई ने खुलकर नहीं कहा, लेकिन एक और वजह जो हमें दिखाई दे रही थी देती है वो ये कि विदेश भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में गिरावट और रुपए में गिरावट को रोकने के लिए एक और तरीका था कि भारत भी अपनी ब्याज दरें में बढ़ोतरी करे, क्योंकि बाकी दुनिया के सारे देशों की और प्रमुख अर्थव्यवस्थाएं जहां से हम कैपिटल इंपोर्ट करते हैं, जहां से हमारे पास पूंजी आती है, उन देशों में ब्याज दरें बढ़ी हैं तो आपके यहाँ ब्याज दरें कम होने का मतलब है कि आपकी करेंसी वीक रहेगी और उनकी करेंसी स्ट्रांग होगी जहां से आप पूंजी इंपोर्ट करते हैं।
पूंजी आती है।
ये बाजार का सामान्य नियम है। और चूंकि भारत के विदेशी मुद्रा भंडार भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में बड़ी कमी हो चुकी है पिछले दिनों में, और भारत के विदेशी विदेशी निवेशक भारत के बाजार से से 2008 के बाद सबसे बड़ी बिकवाली कर चुके हैं, इसलिए भी रिजर्व बैंक इस बात के लिए प्रेरित हुआ था कि उसे तत्काल ब्याज दरें बढ़ानी चाहिए। 40 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी के बाद अगर आप रुपए की ट्रेजेक्ट्री देखें, आरबीआई की जो इंटरवीनिंग मॉनेटरी पॉलिसी आई उसके बाद हमने लगातार पहले दिन शायद 20 पैसे और अगले दिन 6 पैसे के आसपास की बढ़ोतरी हमने रुपए में डॉलर के हिसाब से देखी, लेकिन अचानक जितनी बढ़ोतरी हमने देखी थी उस उस सबको फेड रिजर्व ने अपनी 50 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी से बराबर कर दिया। और कल की बढ़ो पर, परसों की घोषणा के बाद 24 घंटे में डॉलर इंडेक्स रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया। दुनिया की बाकी सारी करेंसीज चूंकि डॉलर से पेग होती हैं, अमेरिकी डॉलर से, तो अमेरिकी डॉलर के मुकाबले उन करेंसीज में गिरावट आई और आज रुपया सत्तर से थोड़ा दूर छिहत्तर छियानवे के आसपास पहुंच गया, गिरावट के बाद इस स्तर तक आ गया।
तक पहुंच गया।
इसने क्या किया है, इस इस गिरावट ने रिजर्व बैंक की पॉलिसी के या ब्याज दरों में बढ़ोतरी के असर को विदेशी मुद्रा के मामले में शून्य कर दिया। दो दिन में वो पूरा का पूरा फैसला डिस्काउंट हो गया और रुपया अब यहां वापस आकर खड़ा हो गया। यहां दो सिनेरियो बनते दिखते हैं। एक सिनेरियो बनता दिखता है ये कि बाजार ये मान रहा है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार ये मान रहा है कि आज अमेरिका से रात तक एम्प्लॉयमेंट के और बाकी आंकड़े आएंगे जिनका असर दिखाई देगा और आने वाले समय में अमेरिका का फेडरल रिजर्व दो तीन राउंड में और बढ़ोतरी करेगा, यानी डॉलर में मजबूती के संकेत या डॉलर इंडेक्स में मजबूती के संकेत संभावनाएं आगे आने वाले समय तक बनी रहेंगी। भारत के, के विदेशी मुद्रा भंडार को बचाए रखने के लिए, उसे रोकने के लिए रिजर्व बैंक पर यह दबाव होगा कि वो ब्याज दरों में और बढ़ोतरी करे और इसलिए शुभ में माना जा रहा है कि जून की पॉलिसी में 25 बेसिस पॉइंट की एक बढ़ोतरी और हो सकती।
बढ़ोतरी और होगी।
तो बढ़ोतरी केवल इसलिए नहीं है कि आपके और हमारे जेब में महंगाई कम हो सके, या वो बढ़ोतरी इसलिए नहीं है कि भारत में महंगाई कम हो सके, उसका एक बहुत बड़ा पहलू, बहुत बड़ा हिस्सा रुपए को तेज गिरावट से रोकने के लिए, रुपए की गिरावट को थामने के लिए भी आता है। और यह देखना काफी दिलचस्प होगा कि ये जो होड़ शुरू हुई है ब्याज दरें बढ़ाने की डॉलर बेस्ड इकोनॉमी में और भारत के बीच में, ये कहां जाकर रुकती है और इसमें हम कहां खड़े होते हैं। पर इस पूरे तूफान में रुपया फंसा रहेगा और उसके संकेत आज हमें दिखाई दिए।